नमस्कार, आप देख रहे हैं NewsOne11 और मैं हूं आपके साथ शिवानी। महाराष्ट्र में 80 घंटे तक मुख्यमंत्री रहे भाजपा नेता Devendra Fadnavis ने राज्यपाल को अपना इस्तीफा सौंप दिया है। उन्होंने राजभवन जाकर राज्यपाल को अपना इस्तीफा सौंपा और थोड़ी देर पहले ही उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में अपने इस्तीफे की भी घोषणा की थी। प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद इस्तीफा देने के लिए वो सीधा राजभवन पहुंचे और प्रेस वार्ता में उन्होंने शिवसेना पर जमकर हमला बोला। मालूम हो कि दोपहर में ही उप मुख्यमंत्री अजीत पवार ने मुख्यमंत्री देवे मुख्यमंत्री और Devendra Fadnavis को अपना इस्तीफा सौंप दिया था। इसके बाद फडणवीस के सामने इस्तीफा देने के अलावे कोई विकल्प नहीं बचा था। महाराष्ट्र की राजनीति में मंगलवार को एक बार 360 डिग्री का टर्न लिया गया है। इसके साथ ही महाराष्ट्र के राजनीतिक हालात फिर तीन दिन पुराने मोड़ पर लौट आए हैं, जहां NCP शिवसेना कांग्रेस गठबंधन सरकार बनाने की जदोजहद में जुटी थी। मंगलवार दोपहर पहले उप मुख्यमंत्री अजीत पवार ने मुख्यमंत्री Devendra Fadnavis को अपना इस्तीफा सौंपा और इसके कुछ देर बाद ही मुख्यमंत्री Devendra Fadnavis ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर अपने इस्तीफे की घोषणा कर दी। प्रेस वार्ता खत्म करने के बाद वह शाम करीब चार बजे राज्यपाल को अपना इस्तीफा सौंपने पहुंचे। इसके साथ ही महाराष्ट्र में एक साल पहले का कर्नाटक का राजनीतिक इतिहास दोहरा दिया गया है। अजीत पवार के इस्तीफे की खबर सामने आते ही Devendra Fadnavis के इस्तीफे की भी चर्चाएं शुरू हो गई थी। दरअसल सुप्रीम कोर्ट द्वारा बुधवार को लाइव टेलीकास्ट के जरिए फ्लोर टेस्ट का आदेश दिए जाने के बाद भाजपा के पास कोई रास्ता नहीं बचा था। Devendra Fadnavis ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में खुले तौर पर यह बात स्वीकार की कि उनके पास फिलहाल बहुमत नहीं है। अजीत के इस्तीफे के कुछ देर बाद ही Devendra Fadnavis ने दोपहर साढ़े तीन बजे मीडिया से वार्ता करने की घोषणा कर दी और उसी समय इस बात की चर्चा शुरू हो गई थी कि प्रेस वार्ता के दौरान Devendra Fadnavis अपने इस्तीफे की घोषणा कर सकते हैं। साथ ही वो अगली रणनीति के बारे में भी मीडिया को जानकारी देंगे। और मालूम हो कि अजीत पवार के इस्तीफे से थोड़ी देर पहले ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृह मंत्री अमित शाह और भाजपा के कार्यकारी अध्यक्ष जेपी नड्डा ने महाराष्ट्र को लेकर एक अहम बैठक की थी। माना जा रहा है कि इसी बैठक में मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री के इस्तीफे का फैसला लिया गया था। और मालूम हो कि सुप्रीम कोर्ट ने आज ही NCP शिवसेना कांग्रेस को याचिका पर सुनवाई करते हुए फ्लोर टेस्ट का आदेश दिया था। NCP शिवसेना कांग्रेस गठबंधन वाले महाविकास अघाड़ी के नेता शुरू से दावा कर रहे थे कि भाजपा के पास राज्य में सरकार बनाने के लिए जरूरी बहुमत का आंकड़ा नहीं है। इसके खिलाफ अपने दावे को मजबूत करने के लिए गठबंधन की तरफ से मंगलवार शाम को मुंबई के होटल हयात में मीडिया के सामने विधायकों की परेड कराई गई थी। महाराष्ट्र में करीब एक महीने से ज्यादा लंबे समय से चले आ रहे राजनीतिक ड्रामे आखिर शनिवार को चरम पर पहुंचा। राज्य में अचानक से राष्ट्रपति शासन हटाकर सुबह आठ बजे ही राज्यपाल ने भाजपा नेता Devendra Fadnavis को मुख्यमंत्री और NCP के अजीत पवार को उप मुख्यमंत्री पद की शपथ दिलाई थी। महाविकास अघाड़ी की तरफ से राज्यपाल के इस फैसले और महाराष्ट्र की नई सरकार को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती देते हुए जल्द से जल्द फ्लोर टेस्ट कराने की मांग की गई थी। NCP शिवसेना कांग्रेस द्वारा मंगलवार शाम कराई गई विधायकों की परेड में ये दावा किया गया था कि उनके पास एक से ज्यादा विधायकों का समर्थन है। इस दौरान NCP के वो विधायक भी होटल में नजर आए जो शनिवार सुबह शपथ ग्रहण के दौरान राजभवन में दिखे थे। इन विधायकों ने मीडिया के सामने यह कहकर सबको चुका दिया था कि उन्हें शपथ ग्रहण के बारे में कोई जानकारी नहीं थी। उस वक्त अजीत पवार विधायक दल के नेता थे और उन्होंने फोन, उन्हें फोन कर बुलाया गया तो वो अपने नेता के निर्देशों का पालन करते राजभवन पहुंच गए थे। राजभवन में वह लोग खुद भी Devendra Fadnavis और अजीत पवार को शपथ लेते देखकर बहुत हैरान हुए थे। इतना ही नहीं, इन विधायकों ने मीडिया के सामने यह भी कहा कि उनसे गलती हो गई थी, वो अब ये गलती नहीं दोहराएंगे। वह लोग शरद पवार के साथ और वहीं उनके नेता हैं और इसके बाद Devendra Fadnavis और अजीत पवार के लिए बुधवार को विधानसभा में बहुमत साबित करना लगभग असंभव हो गया था। इसके बाद से ही कयास लगाए जाने लगे थे कि कर्नाटक की तरह यहाँ भी भाजपा के मुख्यमंत्री फ्लोर टेस्ट से पहले ही इस्तीफा दे सकते हैं। हालांकि मुख्यमंत्री Devendra Fadnavis ने अभी इस्तीफा नहीं दिया है, लेकिन उप मुख्यमंत्री अजीत पवार के इस्तीफे देने के बाद उनका गेम ओवर माना जा रहा है। अजीत पवार के इस्तीफे और Devendra Fadnavis के इस्तीफे की चर्चाओं के बीच महाराष्ट्र में अब अगले मुख्यमंत्री को लेकर चर्चाएं तेज हो चुकी हैं। थोड़ी देर पहले ही शिवसेना नेता संजय राउत ने मीडिया के सामने बयान दिया है कि उद्धव ठाकरे राज्य के नए मुख्यमंत्री होंगे। मालूम हो कि शनिवार को Devendra Fadnavis और अजीत पवार के शपथ लेने से एक दिन पहले ही शुक्रवार शाम को महाविकास अघाड़ी ने राज्य में सरकार बनाने का फॉर्मूला तय कर लिया था। शनिवार को महाविकास अघाड़ी गठबंधन प्रेस कॉन्फ्रेंस कर इसकी घोषणा करने वाली थी और इससे पहले ही Devendra Fadnavis और अजीत पवार ने शपथ लेकर गठबंधन के मंसूबों पर पानी फेर दिया था। गठबंधन द्वारा तय फॉर्मूले और अजीत पवार के इस्तीफे के बाद संजय राउत के दावे के मुताबिक उद्धव ठाकरे पांच साल तक राज्य में मुख्यमंत्री रहेंगे। शुक्रवार को गठबंधन की बैठक के बाद जो खबरें सामने आ रही थी उसके मुताबिक मुख्यमंत्री शिवसेना का होगा और NCP और कांग्रेस से एक एक उप मुख्यमंत्री होंगे। हालांकि इस फॉर्मूले की अब तक कोई आधिकारिक घोषणा नहीं हुई है। फिलहाल इतना ही। तमाम ऐसी बड़ी खबरों से रूबरू होने के लिए देखते रहिए NEWSONE11। नमस्कार।
NEWSONE11 के वीडियोस को देखने के लिए चैनल को Subscribe करें और बेल आइकन का बटन दबाएं।